नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अंकित और अपने इस चैनल पे आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। आज कुछ ऐसे ही अजीब व गरीब प्रोडक्ट्स के बारे में बात करने वाला हूं, क्योंकि ये हाइपररियलिज्म में बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जो यूज़ होते हैं। तो क्या है ये ये बेसिकली है एक चारकोल और ग्रेफाइट के जो पाउडर्स होते हैं उसमें से ये ग्रेफाइट का पाउडर है। ऐसे ही चारकोल पाउडर्स भी आते हैं, लेकिन ये जो अभी मैं दिखा रहा हूँ आपको ये है ग्रेफाइट का पाउडर, जो कि कई आर्टिस्ट यूज़ करते हैं for getting hyperrealistic effects, या फिर रियलिस्टिक ड्राइंग में भी बहुत सारे लोग ग्रेफाइट पेंसिल को घिस करके उस पर शेड्स करने से ज़्यादा बेहतर ये सोचते हैं कि डायरेक्ट पाउडर को यूज़ किया जा सके। बट क्या ये इतना वर्थ है, इस बारे में भी बात करूंगा, क्योंकि ये देखो जिस तरह से मैंने अभी यहाँ इसको यूज़ किया और उसके बाद जब मैंने इसको ब्लेंड किया तो ये उतने ज़्यादा डार्क टोन्स अचीव नहीं कर रहा है जितनी ज़्यादा ज़रूरत होती है। वहीं दूसरी तरफ अब मैं यूज़ कर रहा हूँ एक कंप्रेस चारकोल। कंप्रेस चारकोल के पाउडर को निकालना चाह रहा हूँ, क्योंकि मेरे पास charcoal powder नहीं है और बहुत सारे लोग ये बोलते भी हैं कि हमारे पास charcoal powder नहीं है तो हम क्या करें, क्योंकि एक तो बहुत एक्सपेंसिव होता है और मिलता भी बहुत मुश्किल से है। तो आप इस तरह से चंक जो चारकोल होता है या फिर कंप्रेस चारकोल होता है उसको आप नाइफ से निकाल सकते हैं, ठीक है। और जैसे मैंने यहाँ निकाला और फिर उसके बाद ब्रश से बेसिकली उसको यूज़ कर सकते हैं अपनी ड्राइंग में। जैसे यहाँ पे मैंने छोटा सा एग्जाम्पल देके बताया, अभी तो और आगे चल के मैं आपको स्पेसिफिकली बताऊंगा कि कैसे इससे, इसी charcoal powder से आप एक बहुत अच्छी रियलिस्टिक ड्राइंग कर सकते हो, हाइपर रियलिस्टिक ड्राइंग कर सकते हो। इनफैक्ट जो यहाँ पे मैंने आई खोल रखी है मोबाइल के ऊपर, इसी को हम ड्रॉ करेंगे। तो अभी बस जस्ट एक इनिशियल हिंट दिया मैंने आपको कि कैसे हम इसको यहाँ यूज़ कर सकते हैं। और ये नोज़ को भी मैंने इसी तरीके से ड्रॉ किया था। पहले मैंने ग्रेफाइट पाउडर को यूज़ किया, उससे ड्रॉ किया, अब मैं उस पर charcoal powder यूज़ कर रहा हूँ। पाउडर के साथ ये गेम है कि दोनों पाउडर एक दूसरे के ऊपर बहुत अच्छे से चल जाते हैं। जैसे नॉर्मली मैं आपको बताता हूँ कि ग्रेफाइट पेंसिल के ऊपर चारकोल पेंसिल नहीं चलती, लेकिन पाउडर के केस में you can actually use both of them very easily. जो कि यहाँ पे मैंने ऑलरेडी ड्रॉ किया हुआ है उसकी आउटलाइन को, क्योंकि यहाँ पे आउटलाइन बताना प्रायोरिटी नहीं है, प्रायोरिटी है कि कैसे हम यूज़ कर सकते हैं इस चीज़ को। तो सबसे पहले मैंने इनिशियली क्या किया वो आपने देखा कि मैंने जस्ट डायरेक्टली उठाया है चारकोल को और जो जहाँ जहाँ मुझे सबसे ज़्यादा डार्केस्ट पोर्शन नज़र आ रहा है वहाँ मैं डायरेक्टली ब्रश के थ्रू उसको ट्रांसफ़र कर रहा हूँ इमेज के ऊपर। अभी मैं ये नहीं सोच रहा हूँ कि ये एग्जैक्ट है कि नहीं, या फिर ये भी मैं नहीं सोच रहा हूँ कि बिल्कुल ज़्यादा डार्क टोन एक बार में ही ऑप्ट हो जाए। अगर आप ऐसा करोगे तो गलती हो जाएगी आपसे बहुत ज़्यादा। तो हमेशा इस चीज़ का ध्यान रखो कि पहली, दूसरी, तीसरी लेयर से धीरे धीरे लेयर बाय लेयर चढ़ाओ। एक बार में मत सोचो कि पूरा काला दिख रहा है वहाँ पे डार्क दिख रहा है तो मैं पूरा पूरा एक बार में डार्क कर दूं।
अब यहाँ पे मैंने पेंसिल को यूज़ करना शुरू किया, इंट्रोड्यूस करना शुरू किया है और पेंसिल्स के थ्रू मैं लेयर्स को चढ़ाना शुरू कर रहा हूँ। तो अब जैसा कि हमें पता है कि हमने जो फर्स्ट लेयर ऑप्ट की थी वो charcoal powder की थी, तो उसके ऊपर चारकोल पेंसिल चढ़ाने में ज़्यादा दिक्कतें नहीं आती हैं। अगर ये ग्रेफाइट का पाउडर होता तो उसके ऊपर चारकोल पेंसिल चढ़ाने में थोड़ी सी दिक्कत आ सकती थी, लेकिन यहाँ पे जब चारकोल बेस भी पाउडर भी चारकोल है और उसके ऊपर पेंसिल भी चारकोल ही चढ़ रही है, तो सेम काइंड ऑफ नेचर और प्रॉपर्टीज होने की वजह से आप बहुत इजीली एक दूसरे के ऊपर ओवरले कर सकते हो। और इसमें ध्यान ये रखना है कि अब आप ग्रेफाइट पेंसिल अभी नहीं यूज करो, है ना, इसको मैं आपको बाद में बताऊंगा कि कैसे आप ग्रेफाइट को कहाँ इंप्लीमेंट करना है। अभी चारकोल से ही काम करो। जब अगर charcoal powder आपने यूज किया है बेस लेयर में तो फिर ऊपर से चारकोल को ही चढ़ाने की पेंसिल को कोशिश करो। कुछ माइन्यूट जगहों पे ग्रेफाइट को भी यूज किया जा सकता है। तो यहाँ पे मतलब बेसिकली पूरा का पूरा जो फोकस है वो चारकोल्स के ऊपर हो गया है जब हमने charcoal powder यूज किया। अगर हम ग्रेफाइट पाउडर यूज करके कर रहे होते तो फिर हम आगे चल के ग्रेफाइट ही यूज करते होते, ठीक है। तो इस तरह से समझने की कोशिश करो। दोनों चीजों को साथ में भी यूज किया जाता है, वो कैसे किया जाता है वो भी मैं बताऊंगा, बट अभी ये वाला पोर्शन पहले आप समझ लो कि आज के पॉइंट क्या है, इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है समझने वाले। यहाँ देखो मैं ब्रश से ही डायरेक्ट उठा रहा हूँ और जस्ट उसके ऊपर रखता जा रहा हूँ वैल्यूज को, और बस थोड़ा सा हल्का सा स्मच कर रहा हूँ। मैं बहुत ज्यादा प्रेशर नहीं लगा रहा क्योंकि अभी मुझे बहुत ज्यादा लेयर्स पे जाना है और अगर मैं पहले दूसरी लेयर पे ही ज्यादा प्रेशर मार दूंगा तो फिर आगे पेपर जो है वो पूरा का पूरा डैमेज भी हो सकता है। इसलिए पेपर पे ज्यादा बार ब्रश घिसना अच्छी बात नहीं है, यह आदत अभी बदल डालो। अब यहाँ पे जैसे देख रहे हो आप कि मैं नीडेड इरेजर यूज कर रहा हूँ, फिर पेंसिल इरेजर, मोनो इरेजर को भी यूज कर रहा हूँ, क्योंकि अब मैंने हाईएस्ट डार्केस्ट टोन्स अचीव कर लिए हैं, तो अब मैं उसमें सब्ट्रैक्ट कर रहा हूँ केवल वैल्यूज को। जहां जहां व्हाइट एकदम पोर्शन नजर आ रहा है वहां पे मैं मोनो इरेजर डायरेक्टली यूज कर रहा हूँ। बहुत सारे लोग इसमें जेली रोल पेन्स भी यूज करते हैं, व्हाइट जेल पेन भी यूज करते हैं, बट मैं अभी नहीं कर रहा हूँ। वो आप कर सकते हो, बट एक चीज मैं आपको बताता हूँ कि जो चीजें आपको वीडियो में बहुत अच्छी लगती है ना, कि जब वीडियो बन रहा होता है, अगर वही चीज आप रियल में देखोगे ना, जब जेली रोल पेन की ड्राइंग की हुई, व्हाइट पेन से ड्राइंग की हुई को आप रियल में देखोगे, मतलब अपने हाथ में लेके देखोगे ड्राइंग को, वो बहुत ही अजीब सा लगता है, मतलब बहुत चाइल्डिश लगता है। इसीलिए मैं जनरली अभी मैं आपको नहीं कहूंगा कि आप उस चीज पे काम करो। उस चीज का भी इस्तेमाल होता जरूर है, लेकिन कैसे करना है वो मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि मैंने देखा है बहुत सारे बिगिनर्स बहुत ही ऑकवर्ड तरीके से उसको यूज करते हैं और वो बहुत ज्यादा ऐसा लगता है कि इमेच्योर पोर्ट्रेट है। तो मैं नहीं चाहता कि आप लोग वैसा सीखो, इसलिए मैं अभी जेली रोल वाला नहीं बता रहा हूँ आपको।
अब मैं आ रहा हूँ रिंकल्स के ऊपर, और रिंकल्स में अभी मैं यहाँ पे बिल्कुल एज it is नहीं मारूंगा, बस मैं आपको बता रहा हूँ कि रिंकल्स आपको ड्रॉ कैसे करने होते हैं, वो चीज़ समझने की कोशिश करो। मैंने कुछ लाइन्स ऑप्ट की हैं, प्रिलिमिनरी लाइन्स हैं, और उस लाइन को फिर मैं धीरे धीरे शेप में लाने की कोशिश करूंगा रिंकल्स के इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट समझने की। अगर आप वीडियो को ध्यान से देखोगे तो एक एक एस्पेक्ट आप समझ जाओगे बहुत आसानी से। इस टाइप के रिंकल्स ड्रॉ करने में Paper stump बहुत ज़्यादा मदद करता है, क्योंकि वो आप एक आपको शार्प लाइन भी नहीं चाहिए होती है, आपको एक ब्लर लाइन चाहिए होती है, तो वो ब्लर लाइन लाने के लिए Paper stump बहुत अच्छी भूमिका निभाता है। और साथ में जब उसके ऊपर या नीचे मोनो इरेजर से जब आप लाइन ड्रॉ करते हो ना, तो अपने आप वो एक रिंकल और एक झुर्रियों का फॉर्म अपने आप जनरेट होने लगता है पेपर पे, आपको बहुत ज़्यादा एफर्ट नहीं लगाने होते यहाँ। लेकिन मैं ये भी नहीं कह रहा हूँ कि अब ये बिल्कुल मैं एग्जैक्ट ड्रॉ कर रहा हूँ, मैं एग्जैक्ट ड्रॉ भी नहीं करना चाहता। अभी मैं आपको खाली ये बता रहा हूँ कि कैसे आपको करना है। मैं अभी आपको ये नहीं बता रहा हूँ कि आपको कैसे बिल्कुल ऐसा ही ड्रॉ करना है, समझ रहे हो ना मेरी बात। अभी मैं आपको केवल प्रोसेस बताने की कोशिश कर रहा हूँ। जब उस पर आएंगे तो वो भी बताएंगे कि कैसे एक एक सेगमेंट को लेके घंटों काम किया जाता है, तभी जाके दो सौ दो सौ तीन सौ तीन सौ घंटे लगते हैं। लेकिन हाँ, कितना टाइम मैं दे पाऊंगा वो भी सोचने वाली बात है, क्योंकि इतना ज़्यादा टाइम मैं दे नहीं पाता। लेकिन मैं कोशिश पूरी करूंगा कि आपको प्रोसेस सारे बता दूं। बहुत ही छोटे छोटे स्पॉट्स होते हैं ना, उसको आइडेंटिफाई करने की कोशिश कर रहा हूँ। उसके लिए भी मैं मोनो इरेजर ही यूज़ कर रहा हूँ। तो मोनो इरेजर, पेंसिल इरेजर और बहुत माइन्यूट इरेजर है, इनका बहुत ज़्यादा इंट्रोडक्शन होता है। और साथ में आपको पेंसिल से स्पॉट्स भी क्रिएट करने होते हैं, तो ओरिजिनल जो स्किन का टेक्सचर है वो अपने आप निकल के आने लगता है। और इसमें मैं ये भी कहूँगा कि पूरा मत कॉपी करने पे जाओ यार, नहीं तो बहुत टाइम लगा दोगे, है ना। बस कोशिश ये करो कि जो फील है उस पोर्ट्रेट का, ओरिजिनल फील है, उस फील को बरकरार रखो। मतलब जैसे झुर्रियाँ हैं तो झुर्रियाँ इधर भी दिखनी चाहिए और झुर्रियाँ झुर्री जैसी ही दिखनी चाहिए। अब ज़रूरी नहीं है कि वो एग्जैक्ट झुर्री वहाँ से उठ के यहाँ आए, है ना, मतलब एग्जैक्ट रिंकल उठ के वहाँ से यहाँ आएगा तो ऐसा कोई कमाल नहीं होगा। बस ये कोशिश करना है कि मतलब वो भी कर सकते हो, लेकिन बहुत टाइम चला जाएगा। तो पर्पस अभी ये है कि बहुत ज़्यादा टाइम अभी ना लगाते हुए केवल आपको समझाना चाह रहा हूँ कि कैसे आप प्रोसेस कर सकते हो चीज़ों को। मुझे लगता है कि आपको ये तरीके पसंद आ रहे होंगे जो मैं आपको बताने की यहाँ कोशिश कर रहा हूँ, सिंपल रखने की कोशिश कर रहा हूँ बेसिकली। मैं बार बार देखो जूम इन करके भी आपको दिखा रहा हूँ, मतलब गहराई से आपको दिखा रहा हूँ कि बेसिकली प्रोसेस हो क्या रहा है। और यकीन मानिए ऐसा कोई प्रोसेस नहीं हो रहा है जिसको बहुत मास्टर साइंस कहा जाए या इसको रॉकेट साइंस हो। ये ये बिल्कुल ऐसा ही है कि मैं कोशिश ये कर रहा हूँ कि जो वहाँ झुर्रियाँ नजर आ रही हैं, जो इफेक्ट वहाँ झुर्रियों ने क्रिएट किया है, वही ये इफेक्ट मैं यहाँ भी क्रिएट करने की कोशिश कर रहा हूँ। और उसके लिए मैं सारे अपने जितने अस्त्र शस्त्र हैं सब के सब यूज करने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। सो कहानी यही है, आपके पास जितने टूल्स हैं, टैकल्स हैं, सबको आपको इम्प्लीमेंट करना है हाइपररियलिज्म में। इवन अभी मैंने इंडेंटेशन नहीं बताया, इसमें इंडेंटेशन यूज करके भी बहुत आसानी से झुर्रियाँ अचीव की जा सकती हैं, लेकिन मैं चाहता हूँ कि पहले फाउंडेशन अच्छी क्रिएट हो जाए, उसके बाद फिर जो और जुगाड़ हैं वो भी मैं आपको बातें करूंगा देसी जुगाड़ों की। लेकिन अभी फ़िलहाल के लिए ये है कि आपको फंडामेंटल भी क्लियर होने चाहिए कि आप अगर बिना जुगाड़ के करना हो तो कैसे करोगे, ठीक है। तो ये मुझे लगता है कि आपको अभी यहाँ पे समझ में आ रहा होगा, जो भी मेरे एफर्ट है यहाँ पे आपको समझाने के वो आपको अच्छे से समझ आ रहे होंगे। और इसमें आप कुछ लोग ये भी हो सकता हो सोचें कि बिल्कुल हाइपररियलिज्म तो नहीं है या और ज़्यादा अचीव किया सकता है, तो बिल्कुल किया सकता है भाई, उसकी कोई भी लिमिट नहीं है। मतलब लिमिट उसकी वहाँ शायद ख़त्म होती है जहाँ पे ओरिजिनल इमेज हो, बिल्कुल वहाँ पे शायद ख़त्म हो जाए। लेकिन अभी मेरा वो पर्पस नहीं है, मैंने इसको ड्रॉ करने में ऑलमोस्ट दो घंटे लिए, तो अगर कोई इसमें छः घंटे लेगा, कोई इसमें आठ घंटे भी लेगा, तो उतनी ज़्यादा डिटेल और निकाल के ला पाएगा। मतलब जितना टाइम आप उस पर दोगे, यही समझने वाली बात है ना। जैसे सपोज एक रिंकल पे आपने कितना टाइम दिया, कोई दस मिनट दिया, कोई आधा घंटा दे दिया, तो वो वाली बात है कि टाइम देना है, अच्छे से ऑब्जर्व करना है, एक एक चीज़ को देखना है। उम्मीद करता हूँ कि ये ट्यूटोरियल आपको पसंद आया होगा। अगर इसके रिगार्डिंग कोई क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। Thank you so much, love you all. Please channel को सब्सक्राइब करके जाना अगर पहली बार आए हो तो, और इसके रिगार्डिंग कोई क्वेरी हो तो पूछ सकते हो। लाइक जरूर करना। Thank you so much, love you all, bye.